हेलो फ्रेंड, नमस्कार। अगर आप भी मेरी तरह किचन गार्डनिंग करना चाहते हैं और जिस तरह से मैं सब्जियां उगाती हूँ उस तरह से आप भी उसका लाभ लेना चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पूरी तरह से देखिएगा, पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा, क्योंकि इसमें मैं बहुत ही हेल्पफुल जानकारी देने वाली हूँ। क्योंकि सभी लोगों को शिकायत रहती है कि उनके फल जो है फूल बनते ही झड़ने लग जाते हैं और फल में कन्वर्ट नहीं हो पाते हैं। और मेरी, मेरे क्यारी को आप देखिए कि कितना भर भर के उसमें फ्लावरिंग तो होता ही है, उसके साथ सारे फ्लावर्स जो है फ्रूटिंग में भी, फ्रूट्स में भी कन्वर्ट होते हैं। आप देखिए एक नज़ारा।
फ्रेंड्स, मेरे लिए ये नज़ारा बहुत ही ज़्यादा खुशियों भरा था, क्योंकि इन दिनों मैं घर पर थी ही नहीं। मैं अपनी फैमिली के साथ हैदराबाद घूमने गई हुई थी। 29 जून से 6 जुलाई तक हम घर में ही नहीं थे। फ्लावर्स तो इसमें मेरे रहते ही आ चुके थे और वो भी काफ़ी मात्रा में फ्लावर्स थे, लेकिन फ्रूट्स मैं वहाँ से आने के बाद 7 जुलाई को देखी। देखिए, बैगन के फूल का ये सबसे डेवलप वाला कंडीशन है। इसमें इस कंडीशन के बाद फल बनता ही है। आप देख रहे हैं ना, चारों तरफ से इसमें फल लगे हुए हैं। मुझे लगता है 90% से ज़्यादा जो है फूल फल में कन्वर्ट हुए हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अभी स्टार्ट ही नहीं हुआ है। असल वीडियो तो क्यारी की मिट्टी तैयार करने के ऊपर है। उस मिट्टी का रिजल्ट दिखाने के लिए मैं इस बैगन के पौधे के फलों को दिखा रही हूँ। मेरा यह पौधा गर्मी भर फल देता रहा है और इसका मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ, आप ज़रूर उसे देखिएगा एक बार। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि उसके बाद मैं इसमें एक बार भी खाद नहीं डाली हूँ। पिछली हार्वेस्टिंग होती इसमें फिर से बहुत सारे फ्लावर्स लग गए थे और फ्लावर्स के कंडीशन में कभी भी खाद नहीं डाला जाता, क्योंकि फ्लावर्स तो ज़्यादा पानी भी नहीं बर्दाश्त कर पाते हैं, तो खाद तो और भी स्ट्रॉन्ग चीज़ है। फ्लावरिंग के कंडीशन में कभी भी खाद डालने से फ्लावर्स जो है झड़ जाते हैं। यह बैगन का एक ही पौधा है। गर्मी के समय ये थोड़ा छोटा ही था और अभी-अभी इसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हुई है, बहुत ज़्यादा घना हो चुका है अभी-अभी ये। पहले इसके बाजू में मूली लगाई हुई थी। मूली का सीज़न हटते ही मैं क्यारी खाली करके अगले फसल के लिए उसकी मिट्टी तैयार कर ली थी। तो इस पौधे के आजू-बाजू में मैं खाली जगह में जिस तरह से मैं क्यारी तैयार करती हूँ उस तरह से मैं कंपोस्ट भर कर रख चुकी थी। और ये मिट्टी मैं अप्रैल महीने के लास्ट में ही तैयार कर ली थी।
पिछले बार के फ्रूटिंग के दौरान इसमें मैं खाद डाली थी और उसका वीडियो भी बनाई थी, वो ज़रूर आप लोग देखिएगा जो नहीं देखे हैं। और अब बारिश के कारण मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है, जिसके कारण इसमें चाहकर भी हम खाद नहीं डाल पाएँगे। अभी इधर लगातार बारिश हो रही है तो अभी इसमें लिक्विड खाद भी नहीं डाल सकते। तो आप समझ ही गए होंगे इसमें इतनी फ्रूटिंग का राज। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने इसके आजू बाजू की मिट्टी को खाद से भरकर रखा हुआ है, जहाँ से ये अपना पोषण खींचे जा रही है। आप देखिए मैं क्यारी कैसे तैयार करती हूँ। भाइयों बहनों साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल EG GARDENING में। ये मैंने अपने किचन वेस्ट को सुखा कर रखा था। फ्रेंड्स, मैं अपनी बागवानी में नए नए प्रयोग करते ही रहती हूँ और ये मेरा किचन वेस्ट से बनाया हुआ बहुत ही उपजाऊ मिट्टी है। और इस कंपोस्ट के लिए भी मैंने क्यारी की तरह परमानेंट जगह बना रखा है। इसमें मैं किस प्रोसेस से खाद बनाती हूँ वो नहीं दिखा रही हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता। फ़िलहाल यहाँ से खाद मैं निकाल रही हूँ। इसमें ताज़े किचन वेस्ट भी जाते रहते हैं, इसलिए कुछ इसमें डिकम्पोज भी नहीं हुए हैं। मैं जिस तरह से किचन वेस्ट से कंपोस्ट तैयार करती हूँ उसे मैं किसी और वीडियो में कवर करूँगी। मुझे अभी नए पौधे जुलाई में लगाने हैं, उसके लिए मैं अप्रैल लास्ट वीक से ही मिट्टी तैयार करके रखी थी। फ्रेंड्स, अगर आपको किसी तरह का डर हो तो इस कंपोस्ट को पूरी तरह से तैयार होने के बाद ही डालिएगा। इस क्यारी को और बैगन वाली क्यारी को दोनों को मैं साथ में एक ही दिन तैयार की थी। मैं पिछले बार टमाटर का पौधा लगाई थी, ये उसी का सूखा हुआ पौधा है। इसमें भी टमाटर पूरे सीजन भर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फलता रहा। फ्रूटिंग ख़त्म होने के बाद पौधों को तुरंत ही वहाँ से नहीं हटाना चाहिए, क्योंकि पौधों की जड़ों में भी बहुत सारे ढेर सारे माइक्रोब्स होते हैं जो मिट्टी और जड़ों के बीच में रहते हैं। यहाँ से उखाड़ने के बाद मैं इसे किस तरह से इस्तेमाल करती हूँ देखिएगा। फ्रेंड्स, आप भी गार्डनिंग करते हैं तो ये ज़रूर जानते होंगे कि इसमें कितना मेहनत और समय लगता है, लेकिन वीडियो बनाते समय हमें घंटों के काम को मिनटों में दिखाना होता है। इस वीडियो में भी मैंने इसके बहुत से हिस्से को एडिटिंग के दौरान कट किया है। बहुत ही ज़रूरी पार्ट को मैंने वीडियो में जगह दिया, इसके बावजूद वीडियो इतना लंबा बना है। साथियों, मेरी कोशिश रहती है कि छोटी सी छोटी चीज़ें परंतु बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें उसे मैं ज़रूर अपने वीडियो में शामिल करूँ, ताकि आप लोगों को उसका पूर्ण लाभ मिल सके। अगर वीडियो लंबी है करके स्किप करके देखेंगे तो ज़रूरी चीज़ें छूट सकती हैं। यह देखिए, यह एक जड़ है।
इसी क्यारी में अंजीर का पौधा लगा हुआ है, यह उसी की जड़ है। वैसे तो रूट प्रूनिंग भी किया जाता है, मैं इसे हटा सकती हूँ, परंतु मैं अभी इसे नहीं हटाऊँगी। अंजीर का पौधा ज़्यादा पुराना नहीं है, इसलिए मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। साथियों, खुदाई के दौरान मुझे इसकी कुछ जड़ों में फंगस लगा हुआ मिला। यह देखिए, वीडियो में शायद नहीं दिखाई दे रहा होगा, इसकी जड़ें वाइट वाइट हो गई हैं। इस तरह से पौधों की जड़ों में प्रॉब्लम आने से भी पौधों पे असर पड़ता है। खैर, मेरा पौधा पूरी तरह से स्वस्थ है। अभी मैं इसका फिर से ट्रीटमेंट करूँगी तो आगे चल के भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। अब मैं मिट्टी में एक चम्मच ट्राइकोडर्मा मिला रही हूँ। एक चम्मच इसलिए कि क्यारी बहुत बड़ी है। ट्राइकोडर्मा एक मित्र फंगस है जो सभी प्रकार के फंगस को खाकर हमारे पौधों की रक्षा करता है। आप यहाँ एक बात और नोटिस कर रहे होंगे कि अंजीर की जड़ देखो पूरी क्यारी में कहाँ तक फैल गई है। ये इससे ये भी पता चलता है कि फ्रूट्स वाले पौधों को, फलदार पौधों को हमें बड़े गमलों, बड़े ग्रो बैग्स या क्यारी में क्यों लगाना चाहिए। अब मैं इसमें अच्छी मात्रा में लकड़ी की राख मिलाऊँगी। आप भी जानते होंगे और मैं भी पहले बता चुकी हूँ कि लकड़ी की राख में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं और इसके अलावा यह एक नेचुरल फंगिसाइड भी है। साथ ही यह अल्कलाइन होता है। चूँकि हम लोग अपने पेड़ पौधों में ढेर सारे तरह तरह के खाद मिलाते रहते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा एसिडिक भी होता है तो यह अल्कलाइन तत्व जो है उसे बैलेंस भी बना कर रखता है। अब मैं जड़ को मिट्टी से अच्छी तरह से कवर करने के बाद ही दूसरी चीज़ें इसमें डालूँगी। साथियों, जैसे कि मैं शुरू में ही बताई, मैं इन दिनों हैदराबाद के टूर पर थी, जिसके कारण मैं EGGARDENING में एक भी वीडियो नहीं डाल पा रही थी। बड़ा अचीवमेंट कह सकती हूँ कि मेरा एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसके कारण मुझे बहुत से सब्सक्राइबर मेरे साथी मुझे मिले। शुरू में यहाँ से जो टमाटर के पौधे मैं सूखे हुए उखाड़ी थी, उसे ही यहाँ पर डाल रही हूँ। यहाँ फिर से रिपीट करना चाहती हूँ। शुरू में मैं ट्राइकोडर्मा डाली, उसके बाद राख डाली, लकड़ी की राख, और उसके बाद अभी मैं ये अपना बनाया हुआ किचन कंपोस्ट डाल रही हूँ। आप ध्यान दे रहे होंगे मेरे किचन कंपोस्ट में मिट्टी की मात्रा बहुत ज़्यादा है, जो बहुत ही उपजाऊ है। इसके साथ ही ना इसमें कीड़े हैं, ना ही इसमें कोई बदबू है। अब मैं यहाँ पर अपना सुखाया हुआ किचन वेस्ट डाल रही हूँ, ड्राई किया हुआ किचन वेस्ट है ये। आप देख रहे होंगे मैंने कितनी ज़्यादा मात्रा में कंपोस्ट पकड़ा हुआ है। इसे मैं दो बड़ी क्यारियों में यूज़ की हूँ। ये क्यारी ज़्यादा बड़ी है और वो जो बैगन वाली क्यारी है वो इससे छोटी है। अब यहाँ सूखे पत्ते भी मिला रही हूँ। सूखे पत्तों के साथ जो मोटी टहनी भी लगी हुई है उसे मैं यहाँ यूज़ नहीं करूँगी।
इसके बाद मैं इसे अच्छे से मिट्टी से कवर कर दूँगी। मिट्टी की लेयर सबसे ज़्यादा रहेगी ऊपर में, इसलिए मैं इसे गहराई तक इसकी मिट्टी हटाई थी। इसी प्रकार से मैंने क्यारी के सभी हिस्सों में कंपोस्ट डालकर रखा था गर्मी के दिनों में ही। इसका बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिला मुझे। जब मैं टूर से वापस आई तो मेरा अंजीर का पौधा भी फलों से लदा हुआ मिला मुझे। इस खाद युक्त मिट्टी पे पहली बारिश का पानी भी सोने पे सुहागा का काम किया। इस हफ़्ते बहुत से व्यूअर्स ने चैनल को सब्सक्राइब किया। मैं उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। स्वागत है आप सभी का। और फ्रेंड्स, जिनके पास भी ये चैनल पहली बार पहुँच रहा है, मेरी टेरिस गार्डनिंग के अनुभवों का लाभ लेने के लिए EG GARDENING फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिए। मेरा सेकंड चैनल हरेली है, जिसमें मैं हैदराबाद का ब्लॉग अपलोड करूँगी, तो हरेली को भी सब्सक्राइब कर ब्लॉग को एंजॉय कीजिएगा। लिंक अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। Thank you very much.